आज हम एक ऐसी स्ट्रेटजी के बारे में बात करेंगे जो स्ट्रेटजी का वीडियो हम पहले ही यूट्यूब पे अपने चैनल पे डाल चुके हैं। अगर आप उस स्ट्रेटजी को फॉलो करते हैं तो आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। आप यहाँ पे मंथली आप प्रॉफिट में ही क्लोज करोगे। जो भी चीज़ें हमने वहाँ पे बताई हैं, अगर जिन लोगों ने फॉलो किया हो उन लोगों को यहाँ पे लास्ट डे जब मार्केट यहाँ पे ट्रेड कर रहा था 23 तारीख को यहाँ पे आप देखोगे काफ़ी अच्छा यहाँ पे मूवमेंट देखने को मिला और काफ़ी ज़्यादा लोग यहाँ पे उस स्ट्रेटजी से पैसा यहाँ पे बनाए हैं। अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो चलिए आज हम देखते हैं कि उस स्ट्रेटजी को फॉलो करते हुए मार्केट ने कैसा परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखाया है और कैसे आप अपना टारगेट अचीव कर सकते थे। उस स्ट्रेटजी को अगर आप नहीं देखे हैं तो आप वहाँ पे देख सकते हैं, हमारे चैनल पे विजिट करिए, prabhakar singh चैनल है, और यहाँ पे वीडियो सेक्शन में आएंगे तो यहाँ पे आपको वो वीडियो यहाँ पे मिल जाएगा। Option trading strategy in bank Nifty, ये वही वीडियो है जिसमें आपको को ये स्ट्रेटजी बताई गई है। तो चलिए इस स्ट्रेटजी पे हम लोग देखते हैं कि 23 तारीख को कैसा ट्रेड यहाँ पे हुआ है। तो सबसे पहले हम टाइम फ्रेम चेंज कर लेते हैं। टाइम फ्रेम यहाँ पे हम कर लेंगे 5 मिनट का। 5 मिनट का टाइम फ्रेम करने के बाद आप आ जाएंगे यहाँ पे, जो दिन का पहला कैंडल बनता है 9, 15 और 20 का जो कैंडल बोलते हैं हम इसको 5 मिनट टाइम फ्रेम पे। तो यहाँ पे आप देखो ये कैंडल फॉर्म हुआ। स्ट्रेटजी आप लोगों को पता होगी, यहाँ पे इसका हाई मार्क कर लेना है और इसका यहाँ पे लो मार्क कर लेना है सिंपली। और आपको करना क्या है कि जैसे ही ये लो ब्रेक करेगा, आपको यहाँ पे ब्रेक करने के बाद ये कैंडल सस्टेन किया, उसके बाद आपको इस कैंडल में कहीं पे ट्रेड ले लेना है। और यहाँ पे इस कैंडल में अगर आप कहीं ट्रेड लेते हो तो यहाँ पे कहीं आपको वो ट्रेड मिला था, यहाँ पे देखो आप, यहाँ पे कहीं आपको ये ट्रेड एक्टिवेट हुआ था, जिससे कि ऊपर 30 पॉइंट का एसएल था और नीचे आपका, यहाँ पे आप नीचे देखो, नीचे इतना ज़्यादा टारगेट आपको मिल गया। यहाँ पे मेनली क्या होता है कि हम अभी जो बिगिनर्स हैं उन लोगों को बोलते हैं बस 50 पॉइंट बुक करने के लिए, पर यहाँ पे जो पहला कैंडल है वो 84 पॉइंट दिया था और दूसरा कैंडल यहाँ पे 163 पॉइंट दिया था और तीसरा कैंडल यहाँ पे 280 का यहाँ पे दिया था और चौथा यहाँ पे दे दिया था 351 का। आप देख रहे हो यहाँ पे कितना बढ़िया टारगेट यहाँ पे दिए जा रहा है 428। तो हमने उस वीडियो में ये भी बताया है कि जो लोग अपना एसएल ट्रेल करते हैं, एसएल ट्रेल क्या होता है आप उस वीडियो में देख पाओगे। तो होता क्या है ना, जनरली अगर आप यहाँ पे ट्रेड लिए हो तो आपका यहाँ पे अगर 100 शो होने लगा तो आप क्या करो, जो एसएल 30 यहाँ पे लगाए थे वो एसएल आप पॉजिटिव में 30 पॉइंट से लेके 50 पॉइंट के बीच में रख लो, ठीक है। अगर मार्केट घूमता भी है तो आपको 30 या फिर 50 पॉइंट आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। और यहाँ पे क्या हुआ कि 100 पॉइंट देने के बाद ये सीधे 200 कुछ चला गया। तो यहाँ पे आप जैसे ही 200 गया, आपको क्या करना था, 100 पॉइंट पे एसएल लगा देना था, पॉजिटिव में 100 पॉइंट पे एसएल लगा देना था। उसके बाद जब ये 300 गया तो यहाँ पे आपको 210, 220 के आसपास आपको एसएल यहाँ पे लगा देना था। तो अगर आप मार्केट यहाँ पे घूमता भी तो 210 का आपको प्रॉफिट यहाँ पे हो सकता था। अगर आपको ये स्ट्रेटेजी समझनी है और अच्छे से तो हमारे चैनल पे जाके ये वाला जो वीडियो है आप यहाँ पे देख सकते हो, option trading strategy in bank Nifty, ये जो है इसको आप देख सकते हो। और अगर आप होम पे आते हो तो होम पे भी यही वीडियो, होम पे भी यही वीडियो यहाँ पे आपको दिखेगा। अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो, अगर सब्सक्राइब किए हो तो आपको वीडियो सेक्शन में यहाँ पे नीचे यहाँ पे ये मिल जाएगा। तो अब आ जाते हैं यहाँ पे कितने लोगों का यहाँ पे प्रॉफिट हुआ। दोस्त अगर आप इस स्ट्रेटजी को फॉलो करते हो तो आपको ये इतना ज़्यादा टारगेट यहाँ पे दे दिया, पर अगर आप बिगनर हो तो आप सिर्फ यहाँ पे 50 पॉइंट लेके यहाँ पे निकल जाओ, क्योंकि मार्केट ना इस तरह का मोमेंट आपको हमेशा देगा, हमेशा वीक में एक बार दो बार ये दे सकता है। तो आप ये टारगेट हमेशा मत ढूंढो, क्योंकि अभी आज ये दे दिया है कल नहीं देगा, ठीक है। अभी देखो इसके प्रीवियस वाले डे में हम चलते हैं, यहाँ पे बस 50 पॉइंट ही बुक करने को यहाँ पे दिया था इस जगह पे। तो आप देखो अगर इसके पीछे वाले पे चलें एक बार और, तो यहाँ देखो साइडवेज हो गया था मार्केट, यहाँ पे ट्रेड ही नहीं दिया। 920 वाली कैंडल का जो भी स्ट्रेटेजी है वो ट्रेड यहाँ पे नहीं दिया। पर यहाँ देखो यहाँ पे कितना अच्छा ट्रेड यहाँ पे दिया है, ठीक है। यहाँ पे देखो कितना अच्छा ट्रेड यहाँ पे दिया है, ये भी हम आपको दिखा देते हैं। इस जगह पे अगर आप आओ तो इसका हाई और इसका लो मार्क कर लेते हैं, और उसके बाद क्या होता है आप देखो यहाँ पे अगली कैंडल ब्रेक की, यहाँ पे कहीं आप ट्रेड लिए, ट्रेड लेने के बाद ये कंसोलिडेट चला गया, ठीक है। कंसोलिडेट होने के बाद आप देखो यहाँ पे कितना अच्छा मूवमेंट यहाँ पे दिया है। ये जो कैंडल है वो 65 का बना हुआ है और वापस ये 153 तक ये गया है। तो आपको ना इस स्ट्रेटजी को एकदम फॉलो करना है, अच्छे से फॉलो करना है। आप देखो आप कहीं भी चले जाओ इसको लेके, आप कहीं भी देखो यहाँ पे मार्केट खुला था, आप देखो यहाँ पे थोड़ा सा हम इसको छोटा कर लेते हैं। आप देखो चौथे दिन का ये कैंडल हम दिखा रहे हैं, अभी जो हम लोग कैंडल लास्ट वाली थी उसके बाद ये चौथे कैंडल को हम यहाँ पे दिखा रहे हैं। अब यहाँ देखो आप, यहाँ पे ये मार्केट इसको ब्रेक किया, अगली कैंडल पे हमने कहीं यहाँ कहीं ले लिया, अब तीस रुपये एसएल रहेगा। और ये देखो आप 177, 123, तो यहाँ पे देखो आप कितना बढ़िया टारगेट मिल रहा है। पहले आप इतना ज़्यादा टारगेट मत अचीव करो, आप बस 50 पॉइंट 60 पॉइंट ही बुक करो। सबसे पहले सीखोगे तभी आपको यहाँ पे ये सारी चीज़ें मिलेंगी। और अगर हम पीछे की बात करें तो यहाँ पे नौ पचपन पे ये ब्रेकआउट किया है, ये भी आपको यहाँ पे मूवमेंट दे दिया है। यहाँ पे अगर आप देखो ये कैंडल क्लोज किया है इस, इस लाइन के नीचे, और यहाँ पे आप कहीं ट्रेड लिए तो इस ये देखो आप पहली कैंडल ही आपको 106 का आपको यहाँ पे मिल गया। तो आप जितना ही इस स्ट्रेटजी को बैक टेस्ट करोगे और इसको आप बनाओगे तो आपको काफ़ी अच्छा मूवमेंट यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब देखो जैसा आपको लास्ट टाइम मिला था वैसा देखो आपको यहाँ भी वही ट्रेड यहाँ पे मिला है। पहले कैंडल सस्टेन की यहाँ पे, उसके बाद आप यहाँ कहीं ट्रेड लिए 222, उसके बाद आप देखो ये 429, उसके बाद देखो ये 798, उसके बाद देखो ये सबसे लास्ट गया था 994।
तो आप देखो इतना बड़ा मोमेंट यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। समझ में आ रहा है कुछ आपको? तो ये मोमेंट आप कैप्चर मत करो, आप सिर्फ यहाँ पे अभी स्टार्टिंग में 50 पॉइंट ही कैप्चर करो, क्योंकि अगर आप 50 पॉइंट कैप्चर करते हो, ये सीखते हो, तो धीरे धीरे आपके पास इतना कैपिटल हो जाएगा कि आप उसको दाव पे लगाओ, उसको दाव पे लगाओ और वहां पे एसएल ट्रेल करो, उस प्रॉफिट वाले पैसे से आप दाव पे लगाओ यहाँ पे और उसको एसएल ट्रेल करते जाओ, तब आपको ये पॉइंट्स भी मिलने लगेंगे। ठीक है, तो ये पॉइंट्स भी आपको मिलने लगेंगे। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं कितने दिन बाद ये आपको ये ट्रेड हम लोगों को मिला था। वन डे के टाइम फ्रेम पे अगर आ जाते हैं तो वन डे के टाइम फ्रेम पे अगर हम देखें तो यहाँ पे आपको मिला था one two three four five six seven, यानी कि देखो आप सात दिन बाद ही ये ऐसा मोमेंट हमको दिख गया। यहाँ पे ये जो कैंडल आप देख पा रहे हो, ये कैंडल, ये कैंडल जो है सात दिन बाद ये तेरह सौ का कैंडल मूव किया था और ये देखो सातवें दिन भी ये मूव किया है काफ़ी अच्छे तरीके से, एक हज़ार का मूवमेंट मिल गया है। तो आप देखो पीछे भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी मिला है, यहाँ पे भी मिला है, यहाँ पे भी मिला है। आप देखो जो स्ट्रेटेजी है वो बहुत तगड़ी काम करती है। बस हो सकता है कि आपको इसमें से एक से दो बार आपको एसएल लगा हो, उसके बाद आपको टारगेट ही टारगेट है। यहाँ पे मंथली आप इसको करते रहो और सीखो, नहीं समझ में आता है कुछ तो हमसे पूछो आप, और हमारे वीडियो को लाइक कर दो। अब कुछ भी अगर सवाल आपको मन में बन रहा है तो वो उसको पूछ सकते हो हमारे कमेंट बॉक्स में। आशा करते हैं आज का वीडियो समझ में आया हो। अगर समझ में आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं किसी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।